अगर एक डेढ़ लाख लोग आक्रोशित हो जाएँगे तो सौ लोग बचा लेंगे। उसके लिए मुख्यमंत्री क्या कर सकता है भाई? सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर का फैसला दे दिया, वो मानते हैं? वो आज भी उसको बाबरी मस्जिद ही कहते हैं। जोगी जी और जोगी जी का बुलडोजर और मोदी जी का राष्ट्रवाद, इनको धीरे धीरे बजाना शुरू किया है, जिससे इनके पेट में दर्द शुरू हुआ। भारत को बदनाम करने के लिए पूरी दुनिया में इस बात को उठाया गया। यहाँ तक कि एक चुने हुए चीफ मिनिस्टर को अमेरिका जाने के लिए यहाँ से कांग्रेस की सरकार और पूरे वामपंथी सारे लोगों ने अपनी ताकत लगा दी कि उसको वीज़ा तक नहीं मिले।
नमस्कार, मैं हूँ केशव मालान। गुजरात के अंदर 2002 में हुए दंगे और उसमें कहीं ना कहीं लगातार आरोप लगते रहे कि पीएम नरेंद्र मोदी उस समय कहीं ना कहीं उसके साजिशकर्ता थे, लेकिन जब यह मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा और हाल ही में सुप्रीम कोर्ट ने उनको क्लीन चिट दे दिया। देखिए, इसके बाद में गृह मंत्री अमित शाह कहते हैं कि उन्होंने 20 साल तक एक विषपान किया है। आखिर वह समय कैसा रहा होगा? आज इसी मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं सुधीर पांडे जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका। 20 साल तक पीएम मोदी ने वह दंश झेला है और गृह मंत्री अमित शाह कह रहे हैं कि उन्होंने 20 साल तक विषपान किया है।
मैंने सोचिए कि नरेंद्र मोदी जब जब मीडिया, दिग्विजय नाथ एक बार दिग्विजय सिंह दिग्विजय सिंह जी थे, वो कह रहे थे कि यह जानबूझ के किया गया, लेकिन नरेंद्र भाई मोदी ने साफ साफ कहा कि उस समय मैंने पड़ोस के जितने राज्य थे, तीन सभी राज्यों में कांग्रेस की महाराष्ट्र थी, मध्य प्रदेश था, छत्तीसगढ़ था, सबसे मांग किए थे कि हमको सुरक्षा दो, लेकिन किसी ने नहीं सुरक्षा दिया, वो कोई नहीं कहता है। और सबसे बात बताऊं, 900 लोग हिंदू मारे गए, पुलिस की गोली से हिंदू मारे गए, उस पर भी इनके ऊपर देखिए एक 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 नेक्सस है, यह वामपंथी और लिबरल के नाम पे ये कांग्रेस को सपोर्ट करके जितनी मीडिया, जितनी शिक्षण संस्थाएं और जितने टॉप क्लास की जगहें हैं, वो कांग्रेस से या वामपंथी मांग लिए कि ठीक है सत्ता तुम्हारे पास रहेगा लेकिन सिस्टम हमारे पास रहेगा। समझिए, तो आज भी वही सिस्टम में ये वामपंथी जो बड़े-बड़े पत्रकार हैं वो आज भी सिस्टम में घुसे हुए हैं और वह लोग ऐसा नेक्सस बनाए। गुजरात दंगे की बात सब लोग करते हैं पूरे दुनिया के मीडिया में भाई साहब, न केवल भारत में, भारत को बदनाम करने के लिए पूरी दुनिया में इस बात को उठाया गया। यहाँ तक कि एक चुने हुए चीफ मिनिस्टर को अमेरिका जाने के लिए यहाँ से कांग्रेस की सरकार और पूरे वामपंथी सारे लोगों ने अपनी ताकत लगा दी कि उसको वीजा तक नहीं मिले।
उस आदमी को। इसलिए कि जो राजमाता सोनिया गांधी हैं, जो पूरे इनकी ये राजमाता जानती थी कि आने वाले दिनों में यही आदमी कांग्रेस को नेस्तनाबूत करेगा। सोनिया गांधी होशियार तो हैं, वो जानती थी कि जिस दिन आ यह आदमी आ गया दिल्ली के राजनीति में, उस दिन तहलका मचा देगा और फिर हम लोगों का जीना, इसलिए कि वो 18 से 24 घंटा मेहनत करने वाला व्यक्ति है ना। तो जब आने वाले दिनों में हमारे प्रधानमंत्री अगर 18 घंटा मेहनत करते हैं तो अब 19 से 20 घंटा करने वाला जनता खोजेगी ना। मान लीजिए हमको चुनना है, आप चुनना है, इनमें चुनना है, आपको हमने ट्राई किया, आप 18 घंटा काम करते हैं, अब हमको 19 घंटा काम करने वाला चाहिए। कांग्रेस में यह नेचर है नहीं, राहुल गांधी कर नहीं सकते, बाकी किसी में दम नहीं है, उस तरह की राष्ट्रवादी सोच नहीं है, उस तरह का तो ऐसे आदमी को तो वहीं दबा दिया जाए, वह उभर न पाए, वह किसी तरह से मजबूत न हो पाए, इसके लिए यह पूरा नेक्सस फैला दिया गया अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, ये वामपंथी गैंग। लेकिन गुजरात दंगे की बात तुम करते हो, लेकिन गोधरा कांड की बात यह तीस्ता सीतलवाड़ का सुन लीजिएगा, उसको क्या बताते हैं, जो गोधरा में हुआ था, जानबूझ के ईगो में मुसलमानों ने राम भक्तों को जला दिया चौसठ, जिसमें गृह मंत्री ने कहा था कि मैं एक माँ थी, उसकी बच्ची को जलते हुए देखा था, धो धो करके बच्ची गोद में है और उसकी माँ जल रही है, ऐसा मैंने देखा था। उसको किसने किया, क्यों किया, किस लिए किया, यह मुद्दा कभी भारत में बना ही नहीं। गलती किसकी थी, शुरुआत किसने किया, यह किसके वजह से हुआ, यह कभी मुद्दा ही नहीं बना। हमेशा मुद्दा क्या रहा कि गुजरात के मुख्यमंत्री, गुजरात के प्रशासन, गुजरात के गृहमंत्री, ये मुद्दा रहे। लेकिन जो असली विक्टिम हैं, जिनके वजह से यह सारा कांड हुआ, जिनके वजह से यह घटनाएं घटी, जो लोग अहंकार में, यह आम बात नहीं है भाई साहब, यह कोई नई बात नहीं थी। वो होता क्यों था? इसलिए कि जब कांग्रेस की सरकार थी या भाजपा की, इसके पहले नरेंद्र भाई मोदी से पहले जो होती थी, तो हर तीन महीने पे छुटपुट दंगा और हो और दो साल पे बड़ा दंगा, ये गुजरात की आम बात थी। हर दो साल पे एक बड़ा दंगा और हर छह महीने पे एक दंगा। मैं एक गुजराती भाई से बात कर रहा था, वो कहता था कि विशेष समुदाय के दुकानों पे अगर हम जाते थे, सामान अगर खरीद रहे हैं, ये बहुत बड़े आपके उम्र का नौजवान बता रहा था कि हम लोग बच्चे थे, सामान खरीदने चले गए, आपको सामान लेना है नहीं तो आपको छुरा मार दिया जाएगा। आप अगर सब, आपने अगर पूछ लिया सामान का दाम तो आपको लेना है, नहीं तो नहीं जाओगे, क्या करोगे, पकड़ लेंगे कोई बोला। अगर आपने थोड़ा उल्टा सीधा किया कि नहीं लिया तो लो, नहीं तो उनका चंगू मंगवाएँगे और आपको चाकू मार देंगे, आपको छुरा मार देंगे, आप करेंगे क्या? ये है गुजरात का हालात था।
उसी अहंकार में यह कांग्रेस ने जो गुजरात को यही माहौल दिया था, उसी में कि हम हिंदुओं को दबाने के लिए यह चौसठ कार सेवकों को ट्रेन में जला दिया जाता है। और जब जलेगा, और वह चौसठ लोग एक मोहल्ले के तो थे नहीं, प्रदेश के कोने कोने में थे, और जली हुई लाश जब चलती गई तो लोगों को देखना स्वाभाविक था। और जब देखे उस लाश को तो लोगों में आ गया गुस्सा, आक्रोश। जिस तरह से विवादित ढांचा आक्रोश में गिरा दिया गया, उसी तरह से किसी नेता में नहीं, किसी प्रशासन के वजह से नहीं, ऑल ऑफ़ सडन पब्लिक गुस्सा में जलाने लगी, जो इस सोच के लोग थे उनको मारने लगी। अब एक बात बताइए, सुप्रीम कोर्ट भी जानता है एक थाने में पुलिस कितनी होती है। मैंने अभी अभी बताया कि स्थानीय सभी लोग, सेंटर में कांग्रेस की सरकार थी, उससे गुहार लगाए, फोर्स नहीं आई। आसपास में कांग्रेस की सरकारें थी, उनसे गुहार लगाए, फोर्स नहीं आई। एक थाने में पुलिस कितनी होती है? तीस से चालीस, हम सौ मान लेते हैं, सौ फोर्स एक थाने पे मान लेते हैं। और एक थाने क्षेत्र में लोग कितने होते हैं? एक से डेढ़ लाख। अगर एक डेढ़ लाख लोग आक्रोशित हो जाएँगे तो सौ लोग बचा लेंगे। उसके लिए मुख्यमंत्री क्या कर सकता है भाई? एसपी क्या कर सकता है? डीएम क्या कर सकता है? उसकी बहुत अच्छी नीयत हो तो भी कैसे रोक लेगा? सौ लोग कैसे एक लाख लोगों को माप को रोक लेंगे भाई? इसके लिए उन्होंने गोली चलवा दी, कितने लोग मर गए, हिंदू मारे गए, सब आरएसएस और बजरंग दल के लोगों को जेल में डाल दिया गया। ये डाला गया, सच्चाई के साथ, ईमानदारी के साथ उन्होंने काम किया। जो जो दोषी था उसके खिलाफ मुकदमा पंजीकृत हुआ। और इसी वजह से सुप्रीम कोर्ट के आदेश की वजह से, लेकिन किसी तरह से नरेंद्र भाई मोदी उभरे ना, ईमानदार व्यक्ति, कर्मठ व्यक्ति राष्ट्रीय राजनीति में न आए, इसके लिए उनके पीछे या 20 साल जो आपने सवाल किया कि विस्पान कराया गया और उनको किस किन, अरे आठ आठ घंटा चौदह चौदह घंटा बैठा के एसआईटी सवाल करती थी। पूरी सोनिया एंड कंपनी, पूरी मनमोहन सिंह की सरकार, पूरी भारत सरकार की एजेंसियाँ लगा दी, दी गई थी कि एक घंटे के लिए ही सही इनको जेल में डालो। लेकिन जो ईश्वर के साथ होता है ना, ईमानदारी के साथ होता है, जो सनातन के साथ होता है, जो सत्य के साथ होता है, सत्य में देर जरूर होता है लेकिन अंधेर नहीं होता है। और दूध का दूध का पानी सुप्रीम कोर्ट ने, अब यह जो हुआ तीस्ता सीतलवाड़ को ले लीजिए, यह किस तरह से क्या क्या हुआ है, गई जेल। यह यह महिला मैंने मोदी जी के पीछे कितना पड़ी थी, दो तीन आईपीएस थे, एक तो वो हिरेन पांड्या थे, वो भी पीछे पड़े थे, तो उनको स्वर्ग स्वर्ग ऊपर चले गए। ईमानदारी में बहुत दम होता है, सत्यता में बहुत दम होता है, और सही चीज लास्ट, वही कहूँ देर होता है अंधेर नहीं होता है, और लास्ट में उभर के आया। अब जितने लोग इनके षड्यंत्र किए थे उसमें मोदी जी नहीं भेज रहे हैं जेल, सुप्रीम कोर्ट भेज रहा है। लेकिन देखिएगा यही वामपंथी मीडिया सुप्रीम कोर्ट को भी गाली देगी, व्यवस्था को भी गाली देगी, उस संविधान को भी गाली देगी, इसलिए कि उसका एजेंडा होता है विक्टिम कार्ड खेलना। कांड करेंगे खुद। देखिए गोधरा कांड में जलाए वही लोग, शुरुआत वही लोग किए, चौसठ लोगों को मारे वही लोग, लेकिन विक्टिम बन गए। शुरुआत वही, दोषी वही, सब कुछ वही, शुरुआत करने वाला विक्टिम बन गया, और जिसने न्याय का साथ दिया वह विक्टिम बन के बीस साल झेला। ये है इस देश की सच्चाई।
देखिए एक और बात है कि तीस्ता सीतलवाड़ की जो बात आ रही है बार बार, क्योंकि अभी एक बड़े मीडिया हाउस के एक महोदय हैं तो उन्होंने एक बहुत लंबा चौड़ा पोस्ट लिखा है और कहा है कि एक समाज सेवी जिसने अपना पूरा जीवन उन पीड़ितों के लिए दिया हो, उसे क्या मिला? क्लीन चिट दे दी गई।
अरे बाप, उसे क्या मिला? बीस साल तक अब अब उन्हीं विक्टिमों से पैसा लेके, एक बार विक्टिमों के साथ नहीं गई,
उसके बावजूद गिरफ्तारी, उसके बावजूद जेल में डाल दिया गया उसे।
तो अच्छा संविधान है देश में, कानून है, यह मोदी जी के वजह से जा रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट के वजह से जा रही हैं? उनसे ये पूछिए कि भैया तुमको संविधान में विश्वास है कि नहीं, तुम तुम्हें सुप्रीम कोर्ट में विश्वास है नहीं? इसलिए कि सुप्रीम कोर्ट एसआईटी के जांच के एक एक पन्ने को, एक एक पहलू को और एक एक बात को पढ़ा है, और एसआईटी ने इतना क्लियर एविडेंस दिया है एक एक चीज का कि मुख्यमंत्री ने क्या किया, वहां की पुलिस ने क्या किया, वहां के गृह मंत्री ने क्या किया, वो क्या किस तरह से हुआ यह पूरी घटना, उसका यह एविडेंस एसआईटी ने इतना अच्छा सुप्रीम कोर्ट में पेश किया है कि एसआईटी की भूरी भूरी प्रशंसा किया है सुप्रीम कोर्ट ने, और कहा है कि यह लोग जानबूझ के विक्टिमाइज करने के लिए नरेंद्र भाई मोदी को, उनको जेल में डालने के लिए और उन इसी बहाने दुनिया से धन कमाने के लिए, समझ रहे हैं, धन कमाने के लिए एक एक चुने हुए प्रतिनिधि के पीछे लगातार एजेंडा के तहत यह किया गया। यह हमारे संविधान, हमारे कानून की अवहेलना है। अतः इसमें जो जो लोग पत्रकार, जो लोग जो लोग समाजसेवी, जो एनजीओ दोषी पाए जाते हैं, उनके खिलाफ दंडात्मक कार्रवाई करके उनके खिलाफ उनको कानूनी कार्रवाई की जाए। ये सुप्रीम कोर्ट कह रहा है भाई साहब, जब तुमने कुकर्म किया है उस समय तो मार कांग्रेस के ज़माने में गिफ्ट ले रही थी, एक लाख चार, एक करोड़ चालीस लाख हमारे टैक्स का पैसा उस तीस्ता सीतलवाड़ को एक कांग्रेस ने दे दिया। सिर्फ यह कि लड़ती रहो तुम इनके मोदी के खिलाफ, इनको किसी तरह से जेल भेजो, किसी तरह से इसको आदमी सूली पर टांग दो। ये पूरे देश में षड्यंत्र चलता रहा। लेकिन यहाँ कानून है, अभी न्याय व्यवस्था है, 20 साल के बाद ही सही, लेकिन दूध का दूध और पानी का पानी हुआ और सच्चाई खुल के सामने आई और जो असली दोषी हैं वो आज जेल जा रहे हैं।
लेकिन इतनी बेशर्मी आती कहाँ से है? जैसा कि खुद अपने इंटरव्यू में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि गुजरात दंगे की बात हर कोई करता है और उसको सुप्रीम कोर्ट तक ले जाया गया, लेकिन गोधरा कांड जिसमें 60 कार सेवकों जो बेकसूर थे, जिनका कोई गुनाह नहीं था, उस पर बातचीत क्यों नहीं करते? आज ही बातचीत करने से क्यों कतराते हैं?
भाई वह जब बात करेंगे तो फिर वामपंथियों की जलेगी, तो फिर कांग्रेस, यह जो नेक्सस है ना जिहादियों का और वामपंथियों का जो नेक्सस है, कह रहा हूं ना, इनका मूल उद्देश्य होता है कि पहले कर देना। जैसे अभी अभी घटना घटी है ना, यह विक्टिम बन गए, लेकिन हर जुमे के दिन ही ऐसा घटना क्यों होता है? चाहे वो रामनवमी के दिन देख लीजिए, हनुमान जयंती के दिन देख लीजिए, जिस दिन देख लीजिए, यह शुरुआत यह करेंगे, लेकिन बाद में विक्टिम बढ़ जाएंगे कि देखो हम यह बहुत, हम कम अल्पसंख्यक हैं, हम कमजोर हैं, देखो हमको सताया जा रहा है, हमको मारा जा रहा है। अभी अभी छप्पन देशों में क्या हुआ? किताब में लिखी हुई बात कही थी, जो इस, जो उनके हदीस में लिखा हुआ है वो नूपुर शर्मा ने कहा, लेकिन पूरी दुनिया में क्या फैला दिया गया? चर्चा इस पर चलना चाहिए कि वास्तव में किताब में लिखा गया है कि नहीं लिखा गया है। होना चाहिए ना कि सत्य क्या है, हमेशा बात सत्य पे आनी चाहिए।
ऐसा गलत क्या कहा और क्या जो पुस्तक में लिखा हुआ था?
हाँ, इस चर्चा चलनी चाहिए कि यह सत्य है कि नहीं, यह वास्तव में किताब में लिखा गया है कि नहीं, इस पे चर्चा चलना चाहिए। उसके जगह पे विक्टिम खेल दिया गया। हमारे भारत पे दुनिया भर के मुसलमान, दरअसल इन ये ये समझना पड़ेगा इस नेक्सस को, ये एक प्लान्ड वे है। दुनिया का हर मुसलमान के लिए उसका देश प्रिय नहीं है, उसके लिए पूरे ग्लोबल जो मुसलमान हैं उनका प्रिय है। फ्रांस के लिए यहाँ कांड किया जाएगा, बांग्लादेश के लिए यहाँ काम किया जाएगा, आ, जो भी माने घटनाएं घटेंगी दुनिया में कहीं मुसलमान की प्रताड़ना होगी उनके लिए यहाँ कांड किया जाएगा और विक्टिम भी खेला जाएगा। ये है सच्चाई इस देश की। इसी के तहत बाकी वो असली चीज़ दबा दिया जाता है, जो शुरुआत करता है, जो सत्य होता है उसको दबा दिया जाता है। और बाकी चीज़ देख लीजिए, कठुआ कांड हुआ था, बाद में जांच हुआ तो पता चला कि नहीं वो सही नहीं है, लेकिन मंदिर में रेप हुआ, इसको पूरे देश में चलाया गया। ये एक एक सुनियोजित षड्यंत्र है, वामपंथी और जिहादियों का मिला जुला नेक्सस है जो ये कांड करता है और यही हमेशा चलता आया है। अब इसको जोगी जी और जोगी जी का बुलडोजर और मोदी जी का राष्ट्रवाद, इनको धीरे धीरे बजाना शुरू किया है, जिससे इनके पेट में दर्द शुरू हुआ।
देखिए, सवाल यहाँ है कि अब क्या वो लोग माफी मांगेंगे जो 20 साल तक मोदी को गुजरात दंगों का आरोपी बताते रहे? अगर उनको भाजपा ने प्रधानमंत्री का प्रत्याशी घोषित किया तो आरोप लगाए गए कि एक पीएम यानी कि जो आरोपी है उसको पीएम का प्रत्याशी बनाया गया। जब पीएम बना दिए गए और उससे पहले बात करें अमेरिका जाने के जब वीजा रोकने की बात कही गई, क्या अब वो लोग माफी मांगेंगे?
अरे वो माफी मांगने से उनके क्या फर्क पड़ता है यार, वो कभी नहीं माफी मांगेंगे, वो माफी मांगेंगे, वो आज भी नहीं मानते हैं। सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर का फैसला दे दिया, वो मानते हैं, वो आज भी उसको बाबरी मस्जिद ही कहते हैं। ये वामपंथी भी उसी को कहते हैं। सुप्रीम कोर्ट नहीं, संविधान को ले जाके कुछ भी कर दोगे, उन्हा, उनके लिए उनको आसमानी किताब चाहिए, उनके लिए संविधान नहीं है, उनके लिए कोई कानून नहीं है, उनके लिए कोई बात नहीं है, उनको बस उस आसमानी किताब, सरिया, यही चाहिए उनको। और इसी के लिए वो काम करते हैं। वो यही भारत में ही नहीं, दुनिया में वही काम करते हैं। देखिए मुसलमान, अब देखिए सी ए हुआ हुआ ना, मुसलमान जानता था कि सी ए में हमारी नागरिकता नहीं जाएगी। यह अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान से भागे हुए हिंदू, जो प्रताड़ित हिंदू हैं, क्रिश्चियन हैं, फला हैं, वो यहाँ आ रहे हैं। लेकिन जब मुसलमान ही मुसलमान को मारता है तो यह किसी मुसलमान कंट्री में नहीं जाते हैं, यह भाग के वहाँ आएंगे जहाँ दूसरे धर्म के लोग हैं, वहाँ जनसंख्या विस्फोट करना है। इसी तरह से तमाम देशों का इस्लामीकरण किया गया है। यह अपने देश में नहीं जाते हैं। हर्ब, ये समझ रहे हैं ना, एक इस इस्लामिक देश और एक गैर इस्लामिक देश। तो गैर इस्लामिक देश में जाना है, वहाँ संख्या विस्फोट करना है ताकि उसका इस्लामीकरण करना है। यह वामपंथी और ये जिहादियों का एक अंतर्राष्ट्रीय गैंग है जो इसी तरह से करता है। तो उनको यह कि हम कल अगर पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान से मुसलमान अगर सताए जाएंगे तो उनको आना है हिंदुस्तान, तो सी ए में उनको नागरिकता तो मिलेगी नहीं। तो इनका जो यह सोच है कि कल इस देश को, हिंदुस्तान को इस्लामिक देश बनाना है, वो इस सी ए से कटेगा। इसीलिए सी ए का इतना विरोध हुआ, जो अपने बीबी और बच्चों को लेके वो बुर्का में पहना के सड़क। तो ये इसको पूरे देश को धीरे धीरे समझना पड़ेगा कि इस देश में किस तरह का षड्यंत्र चल रहा है।
बहुत बहुत धन्यवाद।